हेलो फ्रेंड्स, गर्मियाँ ऑलमोस्ट शुरू हो गई हैं और लंच के साथ रायता तो अब बहुत अच्छा लगता है और मैं वैरायटी ऑफ रायताज आपके साथ शेयर करूँगी। So this is the first episode of raita series. उसके लिए मैंने यहाँ दही लिया है। दही को विस्क करें या फिर इस तरह से आप किसी सीव के अंदर उसको निकालेंगे तो सारे जो दही के लम्स हैं वो अच्छे से निकल जाते हैं और रायता एकदम क्रीमी बन जाता है। विस्क से इतना क्रीमी नहीं बनेगा जितना इस सीव से अगर आप करेंगे इसको तो इस तरह से एकदम क्रीमी बन जाएगा। आ, आप देख सकते हैं। अब मैंने यहाँ एक बोल रायता लिया है, उसके अंदर मैंने यहाँ पे फाइनली चॉप्ड कुकुम्बर है, खीरा, साथ में यहाँ ग्रेट करके मैंने गाजर डाला है। अगर आप चंकी रखेंगे कच्ची गाजर को तो वो बहुत मुंह में आएगी, अच्छी नहीं लगेगी। सो उसे हमेशा ग्रेट करके डालें। प्याज है बारीक चॉप किया हुआ, हरी मिर्च है, धनिया और पुदीने के पत्ते हैं। यहाँ मसालों में मैंने काला नमक, सेंधा नमक, भुना हुआ जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद में हम इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। जैसी आपको कंसिस्टेंसी पसंद है थोड़ा सा पानी डाल के, एंड ये रायता आपका बिल्कुल रेडी है to serve. Enjoy with roti, lunch, दाल चावल, जिसके साथ भी आप खाना चाहें। एंड अपने आप में पूरी मील है वैसे भी।